आज हम बनाएँगे आलू बींस की मसालेदार सब्जी, जिसे बनाना बहुत आसान है और आप इसे टिफ़िन के लिए भी रख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक, शेयर और आपके अपने यूट्यूब चैनल Maa ki rasoi Anju को ज़रूर सब्सक्राइब करें। beans ki sabji बनाने के लिए हैं 250 ग्राम beans लिए हैं, धो के टुकड़ों में काट लेंगे। आप बड़ी छोटी कैसे भी काट सकते हो। पाँच मीडियम साइज के आलू लिए, इन्हें काट के धो लेंगे। को गैस पे गर्म होने रखेंगे। इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल जब अच्छा गर्म हो जाएगा, इसमें एक चम्मच राई डालेंगे और आधा चम्मच जीरा। इन्हें चटकने देंगे। एक प्याज को इस तरह लंबाई में काट लिया, इसे डाल देंगे। आठ से दस लहसुन की कलियां लिए, इन्हें इस तरह बारीक काट लिया, इन्हें भी डाल देंगे। अब प्याज लहसुन को लगातार चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। जब हल्का कलर चेंज हो जाएगा, कटे हुए आलूओं को डाल देंगे। आलूओं को डालने के बाद इन्हें भी चलाते हुए हल्का फ्राई कर लेंगे। आलू बींस की सब्जी में beans जल्दी नरम हो जाती है, इसलिए पहले आलूओं को फ्राई करेंगे। दो मिनट के लिए कढ़ाई को ढक के रख देंगे। दो मिनट बाद चला के देख लेते हैं। आलू फिफ्टी परसेंट तक नरम हो गए हैं। इसी में अब beans को डाल देते हैं। दोनों को एक साथ चलाते हुए मिक्स करेंगे और साथ में ही इन्हें भून लेंगे। इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इन्हें भूनेंगे। इन्हें भूनने से सब्जी में एक अच्छा सा क्रंच आएगा, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगी। इसे वापस ढक देते हैं दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद देख लेते हैं, beans और आलू हमारे अच्छे सॉफ्ट हो गए, लगभग नाइन्टी परसेंट तक गल चुके हैं। अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। हम इस सब्जी में टमाटर का यूज़ नहीं कर रहे, इसलिए अमचूर पाउडर डालना ज़रूरी है। अगर आप टमाटर डाल रहे हो तो अमचूर पाउडर स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इन्हें मिक्स करने के बाद पाँच मिनट के लिए इन्हें स्लो गैस पे ढक के रख देंगे। पाँच मिनट बाद देख लेते हैं। चलाते हुए अब इन्हें मिक्स करेंगे। सब्जी बनके तैयार हो गई है। आलू बींस की सब्जी बहुत आसानी से और बहुत कम मसालों में बनके तैयार हो जाती है। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है। आप इस सब्जी को रोटी, पराठा, पूड़ी किसी के भी साथ खा सकते हो। लंच के लिए भी ये सब्जी बहुत अच्छी लगती है। आलू बींस की सब्जी बड़े और बच्चों सबको बहुत पसंद आती है। आप भी एक बार इस तरह से आलू बींस की मसालेदार सब्जी ज़रूर बना के देखें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।